नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं दीपंकर समद्दार, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। बिजनेस में सॉफ्टवेयर क्या होता है और Business Automation क्या होता है? कई सारे लोग सॉफ्टवेयर और Business Automation को एक समझ लेते हैं। वो ये कहते हैं कि मैंने सॉफ्टवेयर लगा दिया, अब मेरा काम खत्म हो गया, अब सारा काम अपने आप होने लगेगा। तो दोस्तों ये बात गलत है और मैं आपको आज इसका पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन और कंप्लीट एम्पावरमेंट देने वाला हूं कि सॉफ्टवेयर क्या होता है और Business Automation क्या होता है। तो दोस्तों देखते हैं कि सॉफ्टवेयर में क्या-क्या चीजें होती हैं। सबसे पहला चीज, अगर हम लोग फाइनेंस बिजनेस कर रहे हैं तो फाइनेंस बिजनेस से रिलेटेड स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर होता है जिसमें कस्टमर की एंट्री हो जाएगी, जिसमें कस्टमर का खाता बन जाएगा, जिसमें कस्टमर का लोन अकाउंट बन जाएगा, जितने टाइप के हमारे प्रोडक्ट होंगे फाइनेंशियल प्रोडक्ट वो सारे बन जाएंगे, यूनिक उसमें आईडी बन जाएगी, उस यूनिक आईडी में उसका स्टेटमेंट कभी भी निकाल सकते हैं। कुल मिलाकर कस्टमर के हर एक ट्रांजेक्शन का मैनेजमेंट फाइनेंस बिजनेस के नॉर्मल सॉफ्टवेयर में होता है, जिसमें हम लोग उसकी डेटा की एंट्री कर पाएंगे, उसके विड्रॉल्स चेक कर ले पाएंगे, उस, अगर उससे पैसा मिला तो वो देख पाएंगे, उसमें इंटरेस्ट का अमाउंट आ जाएगा, टीडीएस आ जाएगा, जीएसटी कैलकुलेशन उसके अंदर में केवल उन ट्रांजैक्शंस को रिलेटेड सारी चीजें इंफॉर्मेशन के तौर पे वो सॉफ्टवेयर प्रोसेस करेगा। उसमें कोई और बहुत ज्यादा फीचर्स नहीं होता और बहुत ही नॉमिनल रिपोर्टिंग के उसमें कंसेप्ट होते हैं। रिपोर्टिंग में बहुत सारे चीजें उसमें लिमिटेड होती है। दूसरे टाइप का सॉफ्टवेयर होता है बिलिंग सॉफ्टवेयर। अगर आप बिग बाजार या स्मॉल बाजार जितने टाइप के अगर रिटेल शॉप में जाएंगे या होलसेल शॉप में जाएंगे तो हर कोई देखिएगा कि तुरंत उसको बारकोडिंग सिस्टम से कनेक्ट करता है, बिलिंग वहां पर हो जाती है, वहां पर प्रिंट निकल जाता है। उसमें वो थोड़ा सा एक इंटरफेस रखते हैं जिसमें कैश का रिसिप्ट पेमेंट भी हो सकता है, आप डाल लोगे। इसके अलावा ये हो सकता है कि वहां पर जीएसटी का भी अलग से रिटर्न के लिए तैयारी करवा दे, हो सकता है कि उसमें पूरा पार्टी का रिपोर्ट निकाल के दे दे, हो सकता है कि जितने पेंडिंग बिल्स और बिल से अगेंस्ट में पेमेंट है वो भी यहाँ पर निकाल के दे दे। लेकिन बिलिंग सॉफ्टवेयर में इससे ज्यादा नहीं होता है, या तो बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद कुछ कुछ सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और प्रॉब्लम आती है, बिलिंग सॉफ्टवेयर का मेन अकाउंट के साथ में इंटीग्रेशन, वहां पर भी प्रॉब्लम है, राइट। नेक्स्ट आता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। इन्वेंट्री मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बिलिंग के लिए। ऐसा बिलिंग जिसमें अगर आप बिलिंग का सॉफ्टवेयर लेके रखे उसके साथ में इन्वेंट्री अगर आ गई बहुत अच्छा। कुछ लोग केवल इन्वेंट्री के लिए भी सॉफ्टवेयर लेते हैं, कुछ लोग बिलिंग के साथ सॉफ्टवेयर लेते हैं, तो इसको इन्वेंट्री बोलते हैं। नेक्स्ट हो गया आपका कस्टमर के साथ में सारा इंटरेक्शन, उसके लिए सीआरएम मतलब कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट का जो सॉफ्टवेयर है, ये सॉफ्टवेयर बहुत ज्यादा जरूरी है, सारे लोगों को चाहिए। और मैं बता दूं कि इसके लिए डिपेंडेंसी सॉफ्टवेयर प्रोवाइडर लोगों के ऊपर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और सॉफ्टवेयर प्रोवाइडर के पास आपका सारा डेटा जाता है, सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड नहीं मालूम। हम लोग हमेशा क्या करते हैं, ये पूछते हैं कि भाई सीआरएम सॉफ्टवेयर है, ठीक है, कितने का देगा ये बता दे, उसके अंदर क्या है मैं मैनेज कर लूंगा।
ये फैशन हो गया हर किसी को सीआरएम सॉफ्टवेयर लेना, लेकिन सीआरएम में बहुत सारी चीजें होती है जो हमको जरूरत है और उसके अंदर में नहीं होती है। ये मार्केटिंग में भी हेल्प करता है, सेल्स में हेल्प करता है, फीडबैक में हेल्प करता है और सपोर्ट में हेल्प करता है, राइट। अब इसके बाद आते हैं कि अब ये सारी चीजें हो गई, इसके अलावा कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं कि जो थोड़ा सा अपने स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के अनुसार सॉफ्टवेयर बनाते हैं, जिसको टेलर मेड सॉफ्टवेयर बोलते हैं। वो सारे चीजों का ब्लेंड भी कर सकते हैं, सारी चीजों को मिला सकते हैं, कुछ कुछ रिक्वायरमेंट वो अपने अनुसार उनको जो चाहिए वो सॉफ्टवेयर वाले को बोलते हैं और बहुत लंबा समय वहां पर लगाते हैं। उसके बाद भी उसमें अपडेशन प्रॉपर कई बार नहीं होता और नहीं होने के कारण दिक्कत होती है और हमेशा सॉफ्टवेयर वाले के ऊपर में निर्भर रहना पड़ता है और सॉफ्टवेयर वाले के हाथ पैर जोड़ते रहने पड़ते हैं। ये जितने भी सॉफ्टवेयर मैंने बताए उसमें डेटा सिक्योरिटी का कोई गारंटी नहीं है, कोई भी एग्रीमेंट नॉर्मली लोग करते नहीं है और एग्रीमेंट करने के बाद भी सॉफ्टवेयर वाले बहुत ज्यादा ब्लैकमेल करने के कंडीशन में आते हैं। बहुत सारे लाइव एग्जांपल मेरे काफी सारे क्लाइंट है जिनको हमने एग्रीमेंट बना कर दिया, वो एग्रीमेंट सॉफ्टवेयर वाले ने लिया, उसके बाद भी साइन करने के बाद भी वो एग्रीमेंट से हट गए और वो धमकी देते रहे कि भाई आपका सॉफ्टवेयर बंद कर दूंगा अगर आपने मेरे ऊपर केस किया तो, और मुझे इतना पैसा वापस से चाहिए ही चाहिए। कुल मिलाकर ब्लैकमेल करते हैं, राइट। तो सॉफ्टवेयर के ऊपर हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा रिलायबल कंडीशन में ही पॉसिबल है, तभी जब आप बहुत स्टैंडर्ड कंपनी के साथ में आप डील कर रहे हो और इसके अलावा सामने वाला जो सॉफ्टवेयर प्रोवाइडर है वो डिग्निफाइड हो और उसका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा हो। लेकिन आपको क्या चाहिए, एक रीजनेबल कॉस्ट में सॉफ्टवेयर चाहिए, रीजनेबल कॉस्ट में ऑटोमेशन चाहिए। लेकिन सॉफ्टवेयर और ऑटोमेशन का फर्क आपको पता नहीं। मैंने पांच प्रकार की चीजें ऑलरेडी आपको बता दी, लेकिन मैं आपको आज बताने वाला हूं वो सॉल्यूशन जो आपके बिजनेस को सेकेंड लेवल पर, नेक्स्ट लेवल पर, थर्ड लेवल पर, टेंथ लेवल पर, हंड्रेड लेवल तक ले जाएगा, वो है Business Automation. क्योंकि Business Automation एक कंसेप्ट है जिसमें आपके जितने बिजनेस के काम है वो सारे काम को ऑटोमेट कर दिया जाता है, जिससे हर चीजें अपने आप चलने लगती है। हर काम केवल फीडिंग के बाद में उसके आउटपुट्स जनरेट हो जाते हैं और उसको ही ऑटोमेट किया जाता है, इसीलिए इसका नाम है Business Automation. तो सबसे पहले इस प्रोसेस में क्या किया जाता है मैं आपको बता देता हूं। ये Business Automation में बिजनेस एनालिसिस किया जाता है, बिजनेस एग्जिस्टिंगली अभी क्या चल रहा है, किस तरीके से काम हो रहा है, वर्क फ्लो क्या है, वो सारी चीजों को एक बार जांच करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है। चेक करने के बाद में ऑर्गेनाइज करना पड़ता है बिजनेस टूल्स की कौन कौन से चीजों को हम लोग को यूज करना चाहिए, ये भी डायग्नोज करना पड़ता है कि उस टूल्स को कहां कहां पे यूज करेंगे उस पूरे प्रोसेस में, ताकि हमारा हर काम ऑटोमेट हो जाए, अपने आप चीजें आगे बढ़े और हमारे पास केवल रिजल्ट आ जाए, उसको भी केवल देखने की ही जरूरत पड़े। नेक्स्ट है मार्केटिंग का ऑटोमेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और नेटवर्किंग टूल्स। जब भी हम लोग बिजनेस करने जाते हैं तो हमारा मार्केटिंग बहुत स्ट्रांग नहीं होता, कई बार सेल्स पे ध्यान देते हैं तो मार्केटिंग छूट जाता है, मार्केटिंग पे ध्यान देते हैं तो ऑपरेशन पे छूट जाता है, ऑपरेशन पे ध्यान देते हैं तो ये दोनों चीजें छूट जाती है, मार्केटिंग और सेल्स। तो इस केस में मार्केटिंग भी अगर ऑटोमेटेड रहे तो फिर आपका मार्केटिंग हमेशा चलता रहेगा, उसका प्रोसेस चलता रहेगा, उसके स्टाफ के पास में पूरा डिफाइंड उसके पास दिनचर्या रहेगी और प्रोसेस रहेगा, वो प्रोसेस को उनको करना ही पड़ेगा, नहीं करने से भी अलर्ट आ जाएगा। इसके अलावा नेटवर्किंग के सारे टूल्स जिससे कनेक्टिविटी बना रहे कस्टमर के साथ में, प्रोस्पेक्ट के साथ में, मार्केट के साथ में, वो सारी चीजें Business Automation का पार्ट होती है। नेक्स्ट है सोशल मीडिया मार्केटिंग। अब ये सोशल मीडिया मार्केटिंग के लिए हम लोग बहुत बड़ा हायरिंग करते हैं, उन लोग सारा आपको प्रोजेक्ट देते हैं, उसके बाद में भी हमारे पास सेटिस्फेक्शन नहीं है, हमारे पास में बहुत ज्यादा लीड नहीं है, हमारे पास एक्चुअल में क्या है, ये सोशल मीडिया मार्केटिंग के बारे में आपको कुछ नहीं पता है या फिर थोड़ा बहुत पता है। हम लोग ये बताते हैं कि सोशल मीडिया मार्केटिंग में कौन-कौन सी चीजें करनी पड़ती है और उसके बाद में वही सारी चीजों को ऑटोमेटिकली जो भी हमने शेड्यूल बनाया है उस शेड्यूल में क्या-क्या चीजें हो जानी चाहिए और वो पोस्ट हो जाना चाहिए, वो जहां जहां जाना चाहिए वो चले जाना चाहिए, जाने के बाद में उसका रिपोर्ट आ जाना चाहिए। हमारे पास complete track record social media marketing का भी होना चाहिए। ये भी Business Automation का एक पार्ट है, क्योंकि अगर आप कनेक्टेड नहीं हो तो फिर आप सेल्स लाना मुश्किल हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है सेल्स ऑटोमेशन। अब मैं सेल्स की बात कर रहा था, अब सेल्स के लिए हम लोग जब भी किसी के साथ बात करना शुरू करते हैं तो जब तक कि वो सेल्स क्लोज नहीं होता तब तक के कंप्लीट कम्युनिकेशन सिस्टम और उसमें कौन जिम्मेदार है, किसने फॉलो अप किया, कितने बार फॉलो अप किया, फॉलो अप करने के बाद में माल बिक गए तो फिर उसका बिल चला गया कि नहीं, बिल चला गया तो उसका Payment आ गया कि नहीं, Payment आ गया तो उनको थैंक यू वाला मैसेज चले गया कि नहीं, थैंक यू वाला मैसेज के बाद में क्या उनसे रेफरल की भी मांग हमने की या नहीं की, ये भी सेल्स ऑटोमेशन के प्रोसेस का पार्ट है। नेक्स्ट है बिजनेस रिपोर्टिंग। आप कोई भी धंधा कर लो, क्या आपने बहुत सारा सिस्टम लगा दिया, बहुत सारा Business Automation के बाकी प्रोसेस लगा दिए, लेकिन अगर आप रिपोर्टिंग पे ध्यान नहीं दे रहे हो तो धंधा डूब सकता है। क्यों डूब सकता है? क्योंकि आप कंफ्यूजन में रहोगे, आपको पता ही नहीं रहेगा मैं बढ़ रहा हूं कि कम हो रहा हूं, या फिर मैं जो इतना सारा सिस्टम बनाया वो चल रहा है कि नहीं चल रहा है। बिजनेस रिपोर्टिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से लेकर बिजनेस के सारे रिपोर्ट, चाहे वो नॉर्मल रिपोर्ट हो, रूटीन रिपोर्ट हो, एक्सेप्शनल रिपोर्ट हो, मंथली रिपोर्ट हो, प्रॉफिट रिपोर्ट हो, इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट हो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट हो, हर तरीके की रिपोर्ट जो कि हमारे मैनेजमेंट में और ऑपरेशन में डिसीजन लेने में हेल्प करती है, वो सारी चीजें बिजनेस रिपोर्टिंग में ऑटोमेट किया जाता है। नेक्स्ट है ऑपरेशनल ऑटोमेशन एंड टूल्स। हमारा जो भी रूटीन काम है वो सारे चीजों को हम लोग ऑपरेशन में लेते हैं। रूटीन जितने भी काम है वो ऑटोमेटिकली हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, क्योंकि रूटीन वर्ड बोलते ही साथ हमारा हमको लगता है नॉर्मल सा काम है, लेकिन अगर नॉर्मल काम नहीं किया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, रात में आपके घर की कुंडी अंदर से लगी रहनी चाहिए, छोटा सा रूटीन काम है, नहीं लगाए तो चोरी हो सकता है। एग्जैक्टली उसी तरीके से ऑपरेशंस को भी ऑटोमेट करना एक इंपॉर्टेंट Business Automation का एक पार्ट है। अब आ रहे हैं देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह पे कस्टमर सपोर्ट और कोटेशन। कस्टमर सपोर्ट के लिए कस्टमर के साथ कम्युनिकेशन और उनके साथ कंप्लीट उनके रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना, सेटिस्फाई करने का पूरा जो प्रोसेस है उसको ऑटोमेट किया जाता है। और जहां जहां पर कोटेशन की जरूरत होती है, जिसने भी कोटेशन मांगा, इमीडिएट ऑटोमेटिकली थोड़े से इंफॉर्मेशन डालने के बाद में कोटेशन जहां जहां आप चाहते हैं वहां वहां मेल हो जाए, वहां वहां पहुंच जाए, उसके बाद उनका भी जो फीडबैक है वो आपके पास आ जाए, तो इससे कस्टमर सपोर्ट और कोटेशन का भी ऑटोमेशन पॉसिबल हो जाता है। नाइन पॉइंट है एचआर और एडमिन ऑटोमेशन। जब हमने बाकी सारी चीजों को एडजस्ट कर लिया तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है हमारा टीम मेंबर। हमारे जितने टीम मेंबर है वही वो लोग हैं जो पूरे बिजनेस में जहां पर भी डेटा फीडिंग करना है, पूरे रूल्स रेगुलेशन मानना है, पहले इनको मानना पड़ेगा, उसके बाद मशीन और टूल्स सारी चीजों को प्रोसेस करने वाली है और हमारे बिजनेस को ऑटो पायलट और ऑटोमेशन मोड में डालेगी। इसीलिए एचआर ऑटोमेशन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। रिक्रूटमेंट से लेकर ट्रेनिंग से लेकर उनका प्रोग्रेशन, उनका ग्रोथ, उनके साथ कम्युनिकेशन, डॉक्यूमेंटेशन, एग्रीमेंट और उनके साथ में ऑनगोइंग रिलेशनशिप और डॉक्यूमेंटेशन को एचआर कंप्लीट करता है ऑटोमेशन के जरिए। और एडमिन ऑटोमेशन में एडमिनिस्ट्रेशन के सारे काम को ऑटोमेट करना पड़ता है। आपको लग रहा होगा कि कितना सारा चीज मैंने बोला Business Automation में। Business Automation केवल एक सॉफ्टवेयर नहीं, ये जितनी चीजें मैंने बताई इसमें बहुत सारे टूल्स की जरूरत रहेगी, लेकिन इंटीग्रेटेड करके आपके हाथ में देंगे, ये गारंटी हमारी है, ताकि आपके हाथ में कंप्लीट पावर रहे बिजनेस को आगे ले जाने के लिए। दोस्तों आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो किसी भी तरीके से आगे बढ़ने के लिए तो दिए गए नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हो, और नीचे डिस्क्रिप्शन में हम वो लिंक भी देने वाले हैं आपको, जिसमें आप क्लिक करके अपना इंटरेस्ट शो कर सकते हो, ताकि आपकी हम और ज्यादा मदद कर पाए। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।